आपका स्वागत है मैं हूँ रश्मी आप देख रहे हैं आज का इजेंडा आज हम बिहार जारकन की बड़ी खबरों पर चर्चा करेंगे बिहार की खबरों पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है पटना से सम्वादाता रुपेंद श्रिवास्तव और जारकन की खबरों को विस्तार से बताने के लिए मौजूद है हमारे साथ राजी के खेलगाओं से सम्वादाता विनाश कुमार तो चलिए बिना देर किये शुरू करते हैं आज का इजेंडा तो दर्भंगा में शर्णीवार को अपराधियों ने दो इंजीनिरों की हत्या कर दी इंजीनिरों की हत्या की बाद बिहार में एक बार फिर लॉज एन औरडर का मुद्धा घर्मा गया है हाला कि सरकार का कहना है कि वो राज्य में कारून व्यवस्था को लेकर काफी गंभीर है लेकिन रंगदारी के लिए राज्य में दो इंजिनियर की हत्या दिन दहारे एक बड़ा सवाल उठाता है हत्या की घटना के बाद डीजेपी पी के ठाकूर ने आला दिकारियों के साथ बैठा की है इस मामले में पुलिस ने अब तक छे लोगों को गिरफतार भी किया है एक बाद फिर से बता दे आपको की दरभंगा में दिन दहारे दो इंजिनिर्स की हत्या कर दी गई है और इसके बाद से लौ एन ओर्डर का मुद्दर और भी गर्माता चारा है सियासत भी शुरू हो गई है यहां बता दे आपको कि इंजिनिरों की हत्या के बाद बिहार में एक बार फिर लौ एन ओर्डर का मुद्दा घर्मा गया है एक तरफ सरकार दावा करती है कि वो राजी में कानून व्यवस्था को लेकर काफी गंभीर है और इस तरह से जो हत्या की वारदाते सामने आ रही हैं कई लूट की वारदाते सामने आ रही हैं तो सरकार की कारिशाली पर सवाल उठना लाजमी है रंगदारी के लिए राजी में दो इंजिनिर की दिन दाड़े हत्या के बाद सवाल उठने लगे हैं हत्या की घटना के बाद DGPP के ठाकोर ने आलाधी कारियों के साथ बैठक भी की है और इस मामले में पुलस ने कारिवाई करते हुए छे लोगों को गिरफतार किया है जिन से लगातार पूछ ताच की जारी है तो दरबंगा में शानिवार को अपराधियों ने दो इंचीडियरों की हत्या कर दी है और इस वारदात के बाद जो कारूबारी वर्ग है उनमें काफी गुस्सा भी है और कहीं न कहीं वो दहशत में भी है आईए अब इस घटना से जुड़े कुछ महत्वपोर्ण बात आपको बताते हैं सूत्रो सिमिली चानकारी के मताबिक इस घटना को मुकेश पाठा के रोह ने अंजान दिया है जो उत्तर बहार का कोख्या संतोष जागिरों का मोख्य शूटर है संतोष इस वक्त जेल में कैद है उसे स्टीफ ने 12 फरवरी को 24 परगाना कोलकापा से गिरफ़तार किया था मुकेश पाठक दो साथियों के साथ 17 जनवरी साल 2012 को राची से गिरफ़तार किया गया था लेकिन इसी साल 21 जुलाई को शिवहर सदर अस्पताल से मुकेश पुलिस कर्मियों को चकमा देकर वहाँ से फरार हो गया इसके बाद से ये लगातार सीतामडी, शिवहर, मोतिहारी और दर्भंगा में कई घटनाओ को अंजाम देता रहा है दो दिन पहले ही इसने सीतामडी में एक बिजनसमैन और एक पत्रकार से जंगदारी मांगी है जिन दो इंजीनिर्स की हत्या हुई है, उन लोगों ने सुरक्षा की भी मांग की थी सिले के एसपी ने 11 दिसम्बर को होम गार्ड के पाँच जवानों को सुरक्षा की मद्दे नजर त्यानाद दी किया था लेकिन कल ही उन पाँच जवानों को वापस बुला लिया गया था इस मामले से जुड़े एक बड़ी ख़वर बता दे आपको इंजीनिर्स हत्याकान में बेहरा थानर प्रभारी रमाशंकर सिंग सस्पेंड कर दिये गया जाज के लिए स्टी एफ एस पी शिवदी फ्लांडे पहुंचे हैं पई दर्भंगा के एस पी एके सत्यार्थी भी इस मामले की तहकिकात कर रहे हैं और लगातार चापे मारी जारी इस सिलसिले में ताकि अब राधियों तक चल्द से जल्द पहुंचा जा सके तो बड़ी खबर है अपडेट है इस मामले में बता दे आपको कि इंजीनिर हत्याकान में बहरा थाना प्रभारी रामाशंकर सिंग को सस्पेंड कर दिया गया है तो सीधे रुकरते दर्भंगा जामाय समवादार्था मुकेश जुड़े हुए फोल लाइन पर मुकेश जानना चाहेंगे आपसे जो खबरे मिल रहे उसके मताबे की इंजीनिर हत्याकान में बहरा थाना प्रभारी रामाशंकर सिंग को सस्पेंड कर दिया गया है और क्या कुछ अपडेट्स है आपके पास यह तो अगाज है अन्जाम बाकी है इस तरह का पर्चा फेक कर और उसके बाद मुकेश करिणाम लेते हुए जिंदावाद करते हुए लोग वहां तो फरार हो गए बढ़ी बात यह है कि जब एक पांच एक चार की पुलिस फोर्च बहरा थाना के द्वारा दी गई थी तो एक दिन पहले उस फोर्च को वापस क्योग ले लिया गया एक बड़ा सवाल या निसाने इसी कि मद्दे नगर एसेस्पी ने जब सवाल किया तो बहरा थाना परवारी कुछ बोले से इंकार कर दखे और उनका दिलम्मन हो गया दूसरी तरह मैं बात करूँ वहां पे जब भी घटनाए घटी थी उसका रात वर देज एसेस्पी एक सत्यार्थी दीएस्पी तमाम पुलिस परसासान वालाया तार्था पर मारी कर देजिए लेकिन हाथ में अभी तरह उन लोग को पुछ भी ने लगा लगा है जिन छे लोगों को हिरासत में लिया गया है यह एक राज़ितिक पार्टी से नजड़ी की है और जहां तक जानकारी प्राथ हो पारी है इन पूरे बिहार में लगा 35 अपराजिक मामले दर्ग है और इस मामलों पर पुरी सुझी खोज कर रही थी जी अजड़ी के खबरे मिल्रे कि शिवदीप लांडे भी मौके पर पहुचे है उनका क्या कहना है इस पूरे मामले में संधीप लांडे देरात में पहुचे है और अ नीती माना रहा है और बना करका वह चापमारी करना रहा है और जास करना है तुक ही ना कई पूलिस की कारशाली पर कई सबाल उठते हैं उनके पैत्रोई का आवास पहुचा शब पहुचने के बाद वहां मातम पसर क्या मुकेश की पत्मी बच्चे और पैजनों का रोरो कर बुरा हाल थे मुकेश के पैजन और उनके पडोसी इस घर्टना के लिए प्रशासन को जिम्मेदार बता रहे हैं और अप रादियों की चल से जब गिरफ्तारी की मान करें प्रशासन पूरी तरह से भीपल है जब रंगडारी मागी रहे कि सुरक्षा देने चाहिए सुरक्षा नहीं मिलने के तारा नहीं यह प्रशासन से हमारी मां सबसे खले तो सब्सक्रादी को सजाम भी है फिर किसी इंजिनर की हत्या में ही किस्टिंटी की ठोस्तारवाई है तो बहुत सब्सक्राइब करें तो बड़े इतना है तो बड़े वारे के आत्मार के इतना घर दे तो इस अपना से उचुचे दर्भंगा में मारे गए दूसरे इंजिनर बरजेश कुमार रोहता सिल्सिले के रहरी और सौन के रहने वाल थे जैसे ही बरजेश के हत्या की खबर मिली उनके घर पर मातम पसर गया पत्नी रीना और बूठी मां का रोड़ो कर बुरा हाल था रजेश बीस दिसमबर को अपनी दो साल की बेटी का जर्म दिन बनाने डिहरी आये थी 25 दिसमबर को वो दर्वंगा पहुचे थे इस घर्पा के बाद स्थानी ए लोगों में काफी आक्रोश है लोगों ने दोश्यों की जल से जल गिरफ्तारी की मांग की बबाब में मातम का माहौल है लोगों का रो रो कर बुरा हाल है पैशनों के बीच मातम पसरा हुआ है तो इसके साथी साथ उनने गुस्सा भी काफी है पैशन इसके लिए प्रशासन को जिम्मेदार बता रहे हैं और साथी साथ जल से जल आप राज्यों की जिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं तो रो करने पे बेगुस्राइच हमारे समवादा था राजीव जुड़े हुए फोन लाइन पर राजीव इस मामले में अपडेट्स क्या है आपके पास जब अपने पैत्रिक निवास पर आया तो सारा महौल गमगीन हो गया और काफी लोग इकठे हो गया और तरह तरह की बाते होने लगी और सभी लोगों ने प्राशासन से मांग की है कि अगर अगर ये मिर्टक के परिवार को मुवाज़ा दिया जाए और जिसने भी घटना की है उसको करी से करी सजा दी जाए जी राजी फिलार इंचानकारों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका तो जो परिजन है उनमें काफी गुसा है और फिर वो सरकार से मांग कर रहे प्रशासन से मांग कर रहे जल से जल अप्राधिती गिरफतानी है तो दर्भंगा में मारे गया दूसरे इंचीनियर बरजेश कुमार रुहतास से जले के नहरी और सौन के रहने वाले थे जैसे ही बरजेश के हरत्या की खबर में लिए उनके घर पर मातम पसर गया पत्नी वीना और बूठी मांका जो रोकर बुरा हाल है यह बतादे आपको कि प्रजेश बीस दिसम्बल को अपनी दो साल की बेटी का चर्मदिन मना ने देहरी आये हुए थी 25 दिसम्बल को वो दर्भंगा पहुँचे थे इस घर्टा की बाद स्थानी लोगों में आक्रोश है आप लोग कुछ निकाल सकते हो समधान वहाँ पर जो हो रहा है वहाँ पर गुंडागर्डी वहाँ का जितना चीज भी है क्या खतम होगा कभी कि हैसे हमेशा कोई ना कोई मरता रहेगा उन लोग की वज़े से कुछ है solution आप लोग के पास की बस photo ही लेंगे आप लोग उस कर सकते है लोग का बस photo जाएगा लेकिन जा नहीं हो ले थो आपस आएंगे नहीं तो कोई आप लोग solution निकालिए इस सब चीज का सरकार के मुख पर एक तमाचा हम मान रहे हैं सरकार बनते ही एक तमाचा दिखने को मिल ला है कि हम लोग हसता खिलता लड़का को देखे अब उसका उमर ही किया था वही 30-32 साल उमर और मने घर का मुख वारिस से चला गया विचरा तो इस वक्त अमर्जीट जो चुके है फोन लाइन पर अमर्जीट ब्रजेश का जैसे ही शब पहुचा जाहिर सी बात है मातम पसर गया परिवार में फिलहाल परिशनों का क्या कहना है यह बिल्कुल यहां पर जो दरदना घटने के बाद जो गाउं के आज पास के लोग यहां था कि परिवार के लोग मातमी चाना था बिल्कुल चाया हुआ है लागतार लोग एक तर्चे देखा जा रहा है कि सहीने के लोगों के चेहरे पर आकोस भी देखा गया है इस साथ और पर जनों को कहना है कि इस तरदना की वादाद जब पहले पुलिस की सुचना की रंगडारी की मामला था तो पुलिस में क्यों नहीं सुरक्षा रस्ता किया जब्की नियर थे और जो रोड जो इस कमपनी में काम कर रहे थे पुलिस को सुरक्षा नहीं पदा दिकारी हो तो जो पाईजन है वो पुलिस की कारशाली पर सवाल उठा रहे हैं और अब आद पटना वासियों से चुड़े खबर की तो पटना के संचे गांधी जैवे को ध्यान में मौनिंग वॉक करने वालों से अब शुल्क लिया जाएगा जू प्रशासन प्रती व्यक्ती 200, 500 और 1500 रुपे वसूलने की तैयारी कर रहा है ये शुल्क मासिक, त्रामासिक और वाशिक होगा तो पटना वासियों के लिए थोड़ी परिशान करने वाली खबर है अब पटना वासियों से प्रशासन शुल्क वसूलने जा रहा है दैसल पटना की संजय गाली जावे को ध्यार में मौनिंग वाउक करने वालों से अब शुल्क लिया जाएगा तो इस मामले पर पूरी जानकारी के साथ जुड़के हमारे जी मीडिया समवाद आता रुपे इंद्र शेवास्टव रुपे इंद्र जो पटनावासी है उनकी जेव धीली होने जा रही है मौनिंग वाउक के लिए तो घूमने फिरने के लिए किस तरह से सरकार के इस फैसले को ले रहा है पटनावासी जी जहां तक बात के जाये तो पटना वासि जो हैं उनकी अब्जेव डिली होने जारी है उनके लिए खास है जो मौनिंघ वाक करने आते हैं और सुबह बात की जाया तो जू में बीस हजार के करीम में लोग आते हैं ती मौनिवा करने और अपने स्वास लाप के लिए तो बीस हजार की संख्या जो पार कर रही है उसके बाद जू परसासन कहीं न कहीं इस पर अब लगाम लगाने के लिए ये फैसला लिया है और खास समय जो यहाँ पर चाहल कर्मी होती है इसके कारण लोगों को काफी परसानी हो रही है इसके कारण ये जू परसासन ने ये फैसला लिया है कि यहाँ पर अब सुलक देने पड़ेंगे और ये एक माह में जैसे दो सो रुपिया रखा गया है तीर मेहने के लिए पांट सो करने वाले लोग कि उनकी संख्या में कम आएगी तो एक तरह से जू परसासन अपने तरफ से देखा जाए तो से कर रहा है कि कम से कम लोग आए लेकिन कहीं ने कहीं जो पटना वासी हैं उनके लिए यह जेव डिली करने वाली बात हो गई है और कहीं ने कहीं वह दुखी हैं पार ने हैं कि अथ्यू का रूघ रिए और अब फ Torם के जैने कहें तो इसको से बात करने हैं अब तो यह आ पर अब भी जो यह अधि यह ख दीली आप जो करने घंड़ को इनर फिटनेस तो इसके लिए बहुत ज़रूररी है यह ठिक हैण Alrighty पास लेना होगा उसके बाद ही आपकी अंट्री होगी पट्डवास्यों को अब सेहत बनाने के लिए अपनी जेब धीली करने पड़ेगी तो लोगों में थोड़ी नाराज़ की सरूर है फिलाल इंचानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया रुपेंद्रापका बिहार की दूस्की खबर जिस पर हमारी नजग रहेगी उस पर एक नजग डाल लेते हैं बिहार के उतपाद एवा मद निशेद मंत्री अब्दुल सलील मस्तान आज 31 बिहार कलाश्री और पत्रकार श्री अवार्ड के विजेताओं को सम्मानित करेंगे पत्ना की कदम कुवा में आज दो बजे बिहार साहिति सम्मेरिन का आयोजिन किया गया है पत्ना में आयोजित 35 वी सब जूनियर राश्रेबाल पैटमिंटन चेंपियंशिप का फाइनल मुकाबला आज खेला जाएगा इस टूनामेंट में देश की 50 टीमों ने हिस्सा लिया है बिहार में ये इस तरह का पहला टूनामेंट है बात करते हैं जारखन की तो राची में आज से साथवा राश्रेब वनवासी खेल महोटसब शुरू होने जा रहा है उद्गार्टन समारों में केंद्रि मंत्री चुवेल उराव और सीम रगवर्दास शामिल रहेंगे चलते हैं सीधे राची के खेल गाउं में जो हमारे सामवादा था अविनाश कुमार चुड़े हुए हमारे साथ अविनाश आज से साथवा राश्टी वनवासी खेल महोटसब शुरू होने जा रहे है तैयारियां किस तरह देख रहे हैं देखे रश्मी तैयारी पूरी हो गई है और जितने भी खिलाडी है जो जानकारी मिल पारी है कुल 27 राजियों के करीब 3 हज़ार खिलाडी इस वक्त राशी के खेल गाओं पहुँच चुके हैं और आज ही उसका उदगाटन भी होना है उदगाटन के बाद जो महोत्सव है वो 31 डिसमबर तक चलेगा आपको दिखाने की कोशिस करेंगे कि ये मारे पीछे मंच है मुख्य मंच आप कह सकते हैं जिस पर केंद्री मंत्री मुख्य मंत्री सहीट जो भी आगंतुक होंगे वो उपस्थित रहेंगे और इसके इलावे ये खेल गाओं का राष्टी अश्तर का कह सकते हैं स्टेडियम है और इसी स्टेडियम में अगले 31 डिसमबर तक खेल चलेंगे कई तरह के इवेंट्स हैं चाहे वो खोको हो कबड़ी हो 100 मिटर्स रेश हो या फिर तिरंदाजी हो अलग-अलग इवेंट्स होने हैं और जितने भी राज से खिलाडी पहुँचे हुए हैं सभी का लक्ष है कि जीतना लेकिन जीतेगा कौन इसको लेकर अभी संसे बरकरार है क्योंकि जिस तरह से तैयारी लगातार की जा रही है और जो दावी किये जा रहे हैं हर राज ये चाहा रहा है कि जादा से जादा मैडल्स उनके खाते में जाए लेकिन जब खिल शुरू होगा और जब अंत आएगा उसके बाद ही ये पता चल पाएगा कि कौन सा राज सबसे आगे रहा जी स्टेडियम भी तयार है और खिलाड़े भी तयार है जीत सब के लिए माइने रखती है विनाश फ़लाल इंचानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका चले बढ़ते आगे प्रधान मंति नरेंध्र मोदी आज आकाश्वानी पर मन की बाद कायकरम में एक बार फिर अपने काई क्रम में प्रधान मंत्री विभिन निस सामाशिक मुद्दों पर अपने वैचारों को आम जन्रता की साथ साजह करते हैं इसके लिए पियम मोधी ने आम जन्रता से सुझाब भिया मंत्रत करते हैं काई करम का प्रसारन रविवार सुबह 11 बजे किया जाएगा चले अब बात आज के इतिहास की तो आज ही के दिन साल 1797 में उर्दू फार्सी के प्रख्यात कवी मिर्जा गालिब का जन हुआ था वही 1945 को वैश्विक अर्थवयवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए विश्व बैंक की स्थापना की गई थी साल 1965 में बॉलवुड अवनेटा सल्मान खान का जन्म हुआ था और 2000 आस्ट्रेलिया में विवाहपूर्व संबंधों को कानूनी मानित आदी गई थी वैयाजी के दिन साल 2007 में रावल पिंडी के पास पाकिस्तान की पूर्व प्रदान मज़ी बेन जेव भुटो की कोली मार कर हत्या किर गई थी